ग्रहन अक्षत्र तारे उर्ष सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वगत हैं मैं हूँ आपके साथ आचारे धर्मेंद्र शास्त्री आज आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल यराशी फले तीन नमंबर दोजार अठारा शनिवार का दिन है कार्तिक मास के क्रिश्नपक्ष की एकारशी ती थी है जिसे रंभा एकारशी या फिर रमा एकारशी कहा जाएगा इस दिन रमा एकारशी का जो कोई भी ब्रत करता है उसके जन्म जन्मानतर के पाप नस्ट हो जाते हैं और उसके पुन्यों का उदै होने लगता है पुर्वा फालगुनी नामक नक्षत दिशा सूल जो कि पूरुदिशा में रहेंगे इसलिए पूरुदिशा की यात्रा करना इस दिन नुकसान दायक माना जाएगा यदि किसी कानवनास आपको पूरुदिशा की यात्रा करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो तो अध्रक खा करके यात्रा कर सकते हैं राहुकाल जो कि सुबह नो बजे से लेके साड़े दस बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुप मांगलिक या नया काम आपको नहीं करना चाहिए ग्रह गोचर की एदिया हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव तुला राशी में चंद्रमा सिंग रासी में मंगल मक मकर राशी में बुद्ध ब्रश्चिक राशी में गुरू भी ब्रश्चिक राशी में शुकृतुला राशी में शनीधनो राशी में राहुकरक और केतु मकर राशी में रहेंगे इस ग्रह गोचर के नुसार ब्रशब मिथुन करक कन्या ब्रश्चिक मकर कुम्भो और मीन ये आठ लकी राशियां रेने वाली हैं। इनके कारिक्षित्र में नोक्री या बिजनेस में कोई परिवर्तन भी होने वाला है। जो परिवर्तन होगा वह लाबदाई इनके लिए रहेगा। अब हम आपको मेंस से लेकर के मीन सभी 12 राशियों का राशी फल बताने जा रहे हैं। आप हमारे इस वीडियो को अंते तक अवश्च देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेंस राशी की। आज पास के लोगों के साथ मिलकर काम करने का दिन है। आपको केरियर के अच्छे उप्सन पर विचार करना चाहिए। इसके लिए दिन आपके लिए बहुत शुक्त साबित होगा। आने वाले समय में आपको अपनी महत्वक आंक्षाएं पूरी करने का आउसर भी प्राप्त होगा। दोस्तों से मिले अपनी मन की बात शेयर भी करें। तनाओं आपका कम हो जाएगा। मन में लगभग हर चीज को ले करके उच्छुक्ता बनी रहेगी। मोज मस्ती करने के आप मूर में रहेंगे। मकान, जमीन और जाइडाद में घर से चलने वाले किसी बिजनेस में निवेश करने के लिए दिन अच्छा है। कहा निवेश करना है इस बारे में किस्मत के माध्यम से आपको संकेत प्राप्त होने वाले हैं। खुद पर भरोसा रखे। आज आप किसी अनुभवी से सलाहा भी अवश्य करे। उपाय के रूप में यदि आप लाल रंग का कुंकुम जिसे रोली कहा जाता है वो यदि माध्यूरगा को चड़ाएंगे तो देन आपके लिए अतिशुप साबित होगा। अब हम बात करते हैं व्रश्यवरासी की। अपने अनुभव और अपने नालेज से आप लोगों के मन की बाते और उनके इरादे समझ जाएंगे। हर चीज की गहराई में जाने की आप कोशिश करेंगे। दामपत्ति जीवन में आपकी मधूरता बढ़ेगी। मन में कई प्रकार के विचार चलते रहेंगे। जिने आप अपने साथ के लोगों से शेयर भी करेंगे। अविभाइत लोगों को विवहा का प्रस्ताव भी मि पैसो के मामलों में कहीं इसे आपको रूचक प्रस्ताव भी प्राप्त हो सकता है। नहाने के पानी में यदि दो बून कच्छा दूद आप डाल देंगे तो दिन आपके लिए अतिशुप साबित होगा। अब हम बात करते हैं मिथुन राशी की। किस्मत का साथ थोड़ा सा कम मिलेगा। लेकिन आप चिंतित मत होना क्योंकि सोचे हुए सभी काम आपके पूरे हो जाएंगे। नीजी और कामकाजी जीवन में प्रसनता और सकरात्मकता रहेगी। आपके मन में पहले से कोई शंका है तो वह भी दूर हो जाएगी। पुराने चले आ रहे हैं अउसर भी आपको मिलने वाले हैं। मनोरंजन के अउसर आपको मिलेंगे। रिष्टो के चेतरे में कुछ अच्छी घटनाएं घटित होगी। जो भी होगा आपके हित में होगा। प्रेमी के साथ अच्छे संबंद रहेंगे। उपाई के रूप में यदि आप कोई भी फ सच का सहारा निना आपके लिए ठीक रहेगा। खुद पर ध्यान दे। महत्तु पूर्ण चीजों को सुरक्षित करके रखे। अपना डाटा भी सुरक्षित करके रख ले। मनोरंजन और मस्ती के इच्छा आपके अंदर बहुत रहेगी। जहां तक हो सके पेसों से संबं मामले आज ही निप्टा ले। जर्वत पड़े तो किसी से मदद भी मांग ले। सयम से रहे। उपाय के रूप में। भगवान गणेश जी को यदि लाल रंग का कपड़ा आप चड़ा देंगे। तो दिन आपके लिए अतिशुप साबित होगा। अब हम बात करते हैं सिं मदद करने का आउसर भी आपको मिलेगा। उससे आपको संतुष्टी प्राप्त होगी। आपके पास कुछ अतिरिक्त धन भी रहेगा। किसी करीबी व्यक्ति की आप मदद करेंगे। रिस्तो में सब कुछ सामन रहेगा। प्रेमी के साथ चित-पुत मामले उठ सकते हैं लेकिन उन्हें में परेशानी वाली कोई भी बात नहीं रहेगी। उपाई के रूप में गी का दीपक किसी भी मंदिर में जला करके दिया आप रखेंगे तो दिन आपके लिए अतिशुप साबित होगा। अब हम बात करते हैं कन्या राशी की। दिन अच्छा है कुछ महत पूर्ण जिम्मेदारिया आपकी निपट जाएगी। दोस्तों और चाहने वाले लोगों से बाचीत होगी। आप अपने दिल की बात शेयर भी कर सकते हैं। बात बात में आपको कोई ऐसी जानकारी मिलेगी जिसका संबंद आपकी तरक्की से हो सकता है। परिवार के आपका या मामले भी आपके निपटते जाएंगे। खुद को खुश रखने की कोशिश भी आपकी रहेगी। संतुष्टी और उत्साह आपके अंदर महसूस होगा। उपाई के रूप में लाल फूल के ऊपर यदि आप सिंदूर लगा करके हनुमान जी के चरणों में खास चर्चा भी हो सकती है जो आपको पूरी तरह अलग दिशा में ले जाएगी। आप वही करें जो आपका मन कहता है। अपने से मिलने वाले हर व्यक्ति से बात करने के लिए आप उत्सुक रहेंगे। इसमें संकोच करने की उश्यक्ता बिलकुल नहीं है। परिवार के दिन बहुत अच्छा है आपके काम करने के तरीकों में आपको सुधार करना चाहिए। घर और आफिस दोनों जगह माहल आपके लिए सकारत्मक रहेगा। अपने काम से आप दूसरों का मन भी मोह लेंगे। और उपाई के रूप में नहाने के पानी में अदिया आप रहेंगे। अच्छे लोगों से मुलाकात होगी। महतुपुर्ण मामलों की गहराई में जाकर के सोच विचार करे। परिवार के साथ संबंदों में मधूरता आएगी। पैसों के इस्तिती को ले करके किसी तरह का confusion भी यदि चल रहा है वह दूर हो जाएगा। आपकी आम अब हम बात करते हैं धनुराशी की। जरूरी काम निप्टाने के लिए किसी भरोसे मन व्यक्ति की आपको मदद मिलेगी। आपके काम पूरे होंगे। पुराना या रुका हुआ पैसा आपको मिल सकता है। कोशिश करने पर पैसों से जुड़े कुछ मामले सुलजाने में आप सफलता को प्राप्त करेंगे। आज आप जिद करेंगे तो अपनी कोशिशों में सफलता भी आपको मिलेगी। धैरे रखे आपको कई तरह के लोगों से मिलना होगा और उनसे अपने मामने सुलजाने होगे। कुछ लोगों से आपको बहुत उपयोगी सलहा भी लिहाज आप लोगों का करेंगे और उनका मान सम्मान यदि आप करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा सांत कान करने वाले लोगों से भी आपको सपोर्ट प्राप्त होगा किसी भी काम में सयम और सांती रखे अपने आप सुख और संतोज बरता जाएगा अपने काम पर पूरा निष्ठा पूर्वक आपको ध्यान देना चाहिए उपाई के रूप में किसी भी मंदिर में यदि आप हल्दी का डान करेंगे तो दिन आपके लिए अतिशुप साबित होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की कुछ मामलों में अचानक आपको फाइदा होगा किसी खास इंसान से सीधी और खुली बातचीत आपकी होगी इससे परेशानियों से निपटने का तरीका भी आपको मिल जाएगा कोई बड़ा फैसला आपको लेना पड़ सकता है या बड़े फैसले पर आपको काम करना होगा पेसो के मामलों पर खास रूप से ध्यान देना होगा कुछ नए आउसर आपको मिलेंगे आमदानी का भी कोई एकदम नया सोर्स आपको मिल सकता है अत्मिश्वास आपका प्रबल रहेगा आफिस और परिवार की दबी छुपी गती विदियों में आप बहुत हद तक सफल रहेंगे आपकी सफलता दूसरों को प्रेरिद भी करेगी दूसरों से अपनी बात मनवाने में आप सफल रहेंगे जो चीज अच्छी लग रहे है जिसमें सुधार की गुंजाई से उसका आप आनन्द ले और उपाई के रूप में पीले फूल पर हल्दी और चंदन लगाकर के अदि माता महालक्ष्मी को आप चड़ाएंगे तो दिन आपके लिए अतिशुप साबित होगा अब हम बात करते हैं कुम्भ राशी की पार्टनर के साथ मन मुटाओ की इस्तिती समाप्त होगी पेशो के ख्षेत्र में अपनी महत्वा कांक्षाओं पर ध्यान दे अच्छी सफलता आपको प्राप्त होगी सकारात्मक्व्यवार के करण लोग आपसे प्रभावित रहेंगे आपका भी व्यस्त और सक्री भी रहेंगे ज्यादतर व्यस्तता दोस्तों और परिचित लोगों के कारण रहेंगी थोड़ा आराम करने का उसर भी आपको प्राप्त होगा सोचे वे काम पूरे करने के लिए समय अच्छा है और अच्छे से दिन भी आपका वितित होगा जरूरी काम आपके सभी निपट जाएंगे उपाए के रूप में यदि एक रोटी आप कुत्ते को खिलाएंगे तो दिन आपके लिए अतिशुप साबित होगा अब हम बात करते ही मीन राशी की कुछ खास काम में आपको किस्मत का सांथ मिलेगा और कुछ लोग अंजाने भी आपकी मदद करेंगे जो भी करेंगे खुद के धंपर आप करेंगे आप जिस बात को लेकर हेरान है वह पुरी तरह आपके सामने आ जाएगी आपका ध्यान दूसरों पर ज्यादा रहेगा समझदारी और साउधानी से आप काम करेंगे आपको कुछ अच्छे अउसर भी मिलने वाले हैं कुछ नए लोगों से मुलाकात होगी और आपकी रूची बढ़ेगी दोस्तों के साथ आपका समय अच्छा व्यतित होगा उपाई के रूप में यादि आप गाई को हल्दी लगा हुआ आटा खिलाएंगे तो दिन आपके लिए अतिशुप साबित होगा तो मित्रो यह बारा राशी का डेनिक राशी फला हमने आपको बताया है हमारे इस ग्यान वर्धक वीडियो को आप अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सबस्क्राइब नहीं किया है तो अभी और इसी समय सबस्क्राइब अभश्च कर लीजिए आपको और आपके परिवार को सादर जैसी क्रश्न सादर धन्यवाद